नमस्कार दोस्तों कोई आपको ये बता रहा है कि मोधी जी ने हवाई जहाज में चड़ने के लिए कितनी सीड़ियें चड़ी तो कोई आपको उस सीड़ी चड़ने की रफ्टार बता रहा है अग्रे सीड़ियां एक साथ चड़ गये तो कोई ये बता रहा है कि मोधी जब अमरीका पहुँचे तो विमान से बाहर निकलते ही उन्होंने छतरी अपने आप खोली या मोधी जैसे ही विमान के मुख्य गेट पर आए उन्होंने पहले हाथ उपर करके अब बादन किया प्रधानमंत्री के हाथ में एक छाता था जिसे उन्होंने पुदी खोली जैसे उन्होंने पुदी खोली वाह मोधी जी वाह कमाल का क्या है तो मोधी जी के अमेरिका दौरे के पूरे महा कवरेज में गोधी मीडिया ने समय समय पर अपनी बेजती भी कराई और मोधी जी की बेजती भी कराई देखे दोस्तों सबसे पहली बात तो मोधी जी अमेरिका में हवाई जास से उतरते ही वहाँ खड़े लोगों से मिलने चले गए वो भी बिना मास्क पेने और लोगों से हाथ भी मिला रहे हैं और ये वही मोधी जी हैं जो हम से कहते हैं मास्क, सापसफाई और दोगज की दूरी ये हमारे बचाव के सबसे कारगर हत्यार है Are you committing me? मोधी जी के इस विजिट से बहुत सारी बाते सामने आई सबसे एहम और बड़ी बात तो ये सामने आई कि जब मोधी जी अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस से मिले जोकि भारतिया मूल की है तो मोधी जी ने तो टूइट कर दिया लेकिन उन्होंने टूइट तक नहीं किया जबकि जब वो जांबिया जैसे छोटे तेश के लीडर से मिली थी उसका तक उन्होंने टूइट किया था और इस बात पे सवाल खुद भारतिये जनता पार्टी के नेता सुब्रमन्यम स्वामी नहीं उठाए यहां तक कि वहां के अकबारों तक में मोदी जी की इस विजिट की ख़बर नहीं छपी आपको यकीन नहीं आ रहा है अरे ज़रा अंजना जी चेक करके तो बताईए जो न्यूस पेपर है उसकी न्यूस पेपर जो है उसकी कवरेज देखने के हम लोग कोशिश कर रहे थे कि क्या प्रधान उंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे को कवर किया गया है तो इसमें जो बाइडन और मैकरॉन की ख़बर को तो डील किया गया है लेकिन शायद मुझे लगता है जब प्रधान मंतरी की मुलाकात यहां पर तमाम CEO's के साथ होगी या पिर कमला Harris Vice President के साथ होगी उसके बाद अलग किस्म की coverage हो चलिए छोड़िए वो अब अन्जने जी की बात आही गई है तो इस पर भी बात कर लेते हैं कि कैसे जब उन्होंने वहां पर मोदी जी के लिए आये या बुलाए गए लोगों से बात करी तो वहां पर भी उनका पूपट हो गया अज तक पर आज आपको पूरा देश सुन रहा है एकसाइटमेंट क्या है पिये मोदी के विजिए हम तो आए भाई हमारको बलाया गया है कि आए सपोर्ट करो अज़े मीजिशन सो वी आर हीर अज़े मीजिशन या अपनी बात रखी उसमें भी कमला हैरिस ने मोदी जी को डेमोक्रसी पर पाठ पड़ा दिया अज़े मोदी को डेमोक्रसी पर पाठ पड़ा दिया और हमारे भारत के ही लोग जो लगातार ये कहते आ रहे है कि लोग तंत्र खत्रे में है लोग तंत्र को बचाना है तो ये उनको देश द्रोही राष्ट द्रोही और धर्म द्रोही नजाने क्या क्या बोल देते हैं लेकिन अब जब अमेरिका की उपराष्टपती कमला हैरिस ने ऐसा बोल दिया है तो बोलती थोड़ी अंदर की ही अंदर ही रह गई तो दोस्तों जब मोदी जी के इस अमेरिका दौरे को अमेरिकी मीडिया ने उतनी तवज्जो नहीं दी मतलब कुछ भी तो दोस्तों अब अमेरिका में मोदी की बात हो गई है अब सीध है अपने देश भारत में आके गोदी की बात भी कर लेते है मतलब इस आदमी के अंदर कोई शर्म बची ही नहीं है कोई किस हादे तक दोगला हो सकता है मतलब बॉलिवुट के 5-5-10-10 ग्राम ड्रक्स पे इसने अपने गले की नसे फाड़ ली थी और जब गुजरात में 21,000 करोड की हीरोईन जप्त हुई तो ये चुप है इसी तरह से पालघर वाले मुद्दे पर ये जो भौका था जो भौका था भौकता ही रहा था और अब जब प्रियाग राज में नरेंद्र गिरी देथ केस हो गया है तो सहाथ चुप है क्योंकि अगर बोलने लगे तो शायद इनका एड रेविन्यू रुक जाएं जी हाँ दोस्तों एड रेविन्यू वो एड रेविन्यू जो उत्तर प्रिदेश सरकार से इन अलग-अलग न्यूस चैनल्स को आता है सिर्फ मात्र वो ही एक बजा है कि बार-बार हमारे BND को अलग-अलग लोगों से सुननी पड़ती है क्योंकि सबसे जादा पैसा इन ही के चैनल के पास आ रहा है आपकी इमांदारी आपकी निष्ठा आपकी कारे कोशलता आपकी पटूता आपकी पतरकारिता और जो इमांदारी और निष्ठा भारती जंता पार्टी के लिए मैं इसमें कभी शक नहीं करता हूँ और माशालला इसको मैं सल्यूट भी करता हूँ हाँ हम भी शकने करते हैं हम भी सल्यूट करते हैं ये एक आप में बहुत बड़ी खुबी है माशाललब ये बात तो है मैं तोस्तों आपको ये खबर दें या ना दें आपकी आवाद उठाएं या ना उठाएं entertain बराबर करते रहेंगे आपका पैसा विस नहीं होगा आप अपनी आवाद उठवाने के लिए और खबर जानने के लिए दूसरे authentic source पे जा सकते हैं अब इन ही को देख लीजिए जब चोरी पकड़ी गई जब ठीक बात प्रवक्ता बोलने लगे तो बोलती बंद हो गई एक यह है जिनकी बोलती बंद हो गई एक और है जिनकी बोलती बंद ही नहीं होती है आर वेरी ओन गेंडा स्वामी शाहरुक ट्विटर पर मेरे पीछे पड़ा है आमिर ने सौ करोड का नोटिस भेजा था ओवैसी प्लस सारी मुसल्मान पार्टियां प्लस जिहादी प्लस इसाई प्लस वामपंथी प्लस कई सरकारें प्लस पुलिस कोट कई ट्रिब्यूनर्स लेकर मीडिया सोशल मीडिया में मुझपर हमले जारी हैं क्या आप मेरे साथ हैं? नई तो दोस्तों आप गेंडा स्वामी का साथ दें या ना दें लेकिन सची खबरें आपके सामने रखने के लिए आप मेरा साथ तो देई सकते हैं तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें तो ऐसे सवालों को करने के लिए देखे एक तो बेसिक ट्रिक है एक तो लाइक और शेर ठोक दिजे महाताल का जब तो बागर लाइकर शेर ठोक दिजे पाज़ाइब फुरा सार मेहनत करता हूँ आपके लिए बटा ऐसे नहीं चलेगा, ऐसे नहीं चलेगा